हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग सभी माताओं भाई बहनों को मेरा प्यार भरा राम राम, यानी कि सुनीता का। तो आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, हम भी स्वस्थ हैं और आप सभी का फिर से स्वागत करती हूँ मेरा एक न्यू ब्लॉग में। तो फ्रेंड्स, अभी हो गई है सुबह के पाँच बजे फ्रेंड्स, और हमारा ब्लॉग जो है इसी टाइम पे शुरुआत हो रही है। और हमारी मुर्गियां जो है फ्रेंड्स घर के अंदर हैं, तो बाहर निकलने के लिए बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहे हैं, क्योंकि सुबह सुबह उन लोग करते ही हैं आवाज़। और दोनों बच्चे जो है फ्रेंड्स सो रहे हैं इस टाइम पे, बस मैं अकेली उठी हुई हूँ। तो आप लोगों को थोड़ी सी बाहर का नज़ारा दिखाती हूँ। देखने को तो कुछ नहीं है मेरे गांव में, बस ऐसे ही। और जो कल मैंने लिपाई की थी फ्रेंड्स आंगन की, तो आप लोगों को जो कच्चा था उसका फुल लुक दिखाई थी, बट अभी सूख गया है। देखिए बहुत ही अच्छे लग रहे हैं सूखने के बाद। और अभी जो है ना मैं चूल्हा जलाऊंगी। देखिए मेरा चूल्हा भी नहीं जला है। सबसे पहले ना कोयला लेने चलती हूँ फ्रेंड्स। तो ये रहा देखिए हमारा कोयला, उठा लेती हूँ। इसमें चूल्हे भी लिपाई करनी है फिर अभी। तो देखिए मैं कोयला भी उठा ली हूँ फ्रेंड्स, इतना सारा हो जाता है, हम लोग थोड़े ही हैं इसलिए। और यहाँ से लकड़ी ले लेती हूँ। बड़ा बड़ा लकड़ी की आवश्यकता ही नहीं पड़ता है कोयला जलाने के लिए, बस छोटा छोटा काफी हो जाती है। तो चलती हूँ पहले लिपाई करने के लिए, उसके बाद जलाऊंगी फ्रेंड्स। तो आप लोग बने रहिएगा। देखिए हमारा आंगन जो है ना थोड़ा गीला है, क्योंकि बारिश हुई थी ना, इसीलिए। इसमें का राख भी निकलाना बाकी रह गया है। ये देखिए बहुत ज़्यादा हो गया है राख।
तो इसको निकाल लेती हूँ, फिर लिपाई करती हूँ फ्रेंड्स, और आप सबसे भी मिलती हूँ। तो फ्रेंड्स मैं ना राख को निकाल चुकी थी और जो है अपना चेहरा धो ली थी फ्रेंड्स, और बाल भी मैंने बना लिया था, सुबह टाइम पे नहीं बनाई थी। जैसे उठी थी बिल्कुल वैसे ही ब्लॉग जो है वो स्टार्ट कर दी थी। लेकिन जो है अभी बाल भी हमने बना लिया है और चेहरे को भी धो लिया है पानी से, थोड़े से अच्छे नहीं लग रहे थे इसलिए। उसके बाद में फ्रेंड्स हम यहाँ पर आ गए थे चूल्हे की पुताई करने के लिए, जो कि देख सकते हैं फ्रेंड्स कुएं की Chikni Mitti से ही पुताई कर रही हूँ। जब से कुएं का Chikni Mitti लेकर आई हूँ तब से उसी से करती हूँ फ्रेंड्स हर रोज़ कुएं की लिपाई। और अभी जितना भी लिपाई हो रही है सब उसी मिट्टी से हो रही है फ्रेंड्स। तो एक हमारी फ्रेंड्स बोलते हैं जहाँ से लेकर के आई हुई हो तो कुएं की Chikni Mitti उसको जाओ दिखाओ और लेकर के आना, ऐसे बोलते हैं। तो दिखाऊंगी फ्रेंड्स, लेकिन हमें ढुलाने वाला कोई नहीं, इसलिए थोड़ी सी लेट लग रही है हमें वीडियो बनाने के लिए। जल्द ही आप आपका भी बोला हुआ जो है वो दिखाऊंगी, लेकिन कोई ढुलाने वाला मिल जाए तो, क्योंकि अकेले में नहीं सकाता है फ्रेंड्स उठाने के लिए वो भारी चीज़, इसीलिए जो है नहीं ला रही हूँ। बटलाऊंगी मैं उस मिट्टी को, नहीं तो बारिश आ जाएगी तो फिर से गिल्ला हो जाएगा तो और ज़्यादा भारी लगेगा मिट्टी, तो उसको ले करके तो आऊँगी ही आऊँगी। तो देखिए फ्रेंड्स हमने जो है ना चूल्हे की लिपाई तो कर ली इधर का, उसके बाद उधर का भी थोड़ा सा कर देते हैं, क्योंकि मुर्गियां हैं फ्रेंड्स यहाँ पर ना खाना सब्जी पकाने के बाद जो है कंप्लीट कर लेने के बाद थोड़ी थोड़ी कुछ गिरे हुए रहते हैं, चावल वगैरह या फिर कुछ भी, तो काटे पीटे रहते हैं यहाँ पर सब्जी सबको। तो मुर्गियाँ जो है ना वो यहाँ पर आ जाती है खाने के लिए और पोटी भी कर देती हैं, तो यहाँ पर बैठ करके पकाने से अच्छा नहीं लगता है। तो मैं सोची ऊपर का भी क्यों ना लिपाई कर दूँ, थोड़ा सा अच्छा लगेगा हमें भी पकाने को। वैसे तो हर रोज़ चटाई यहाँ पर बिछाती हूँ बिछाने के लिए, फिर भी से अच्छा नहीं लगता है, तो इसको भी पुताई कर देती हूँ। और एक हमारे फ्रेंड्स बोले हुए हैं अगले ब्लॉग में कि आप जो है कोयले जला जलाना दिखाने के लिए बोले हैं, जलाते हुए, जो कि कंडे के साथ में उसको क्या बोले हैं, छिंदे। तो मैं समझ नहीं पा रही थी कि छिंदे क्या चीज़ होता है, तो फिर बाद में हमने समझ गए कि छिंदे जो है वो कंडे के अलावा कुछ हो ही नहीं सकता। तो उससे जो है आज मैं नहीं जला रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि इस ब्लॉग को मैं बना चुकी थी, उसके बाद उनका कमेंट्स पढ़ी थी। तो अगले ब्लॉग में आपको दिखाऊंगी कि मैं छिंदे के साथ जो है कैसे कोयला जलाती हूँ, किस तरी, किस तरीके से, वो मैं आपको अग, अगले ब्लॉग में देखने को मिलेगा।
तो आप सभी कंटिन्यू बने रहिएगा फ्रेंड्स। और आज भी मैंने आग जला रही हूँ, उसको दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पर आज जो है लकड़ी से मैंने जला रही हूँ फ्रेंड्स, और कल जो है मैं कंडे से जला करके दिखाऊंगी कि हम लोग जलाते कैसे हैं कंडे के साथ में कोयला आग को। तो देखिए इसमें कोयला भी मैंने भर दी फ्रेंड्स, और जो राख निकलाई हुई थी उसी को फेंकने को चली गई थी मैं उधर। दोस्तों मैं आग भी जला चुकी हूँ और जो है लिपाई भी करके, तो अभी चलती हूँ फिर से अगला काम करने के लिए। और अभी जो है हमारी छोटी अभी तक नहीं उठी है और उसकी दीदी जो है ना उठ उठ गई है। देखिए
गुड मॉर्निंग सबको।
आप लोगों को गुड मॉर्निंग बोल रही है। देखिए बिल्कुल इसका बाल जो है पूरा बिखरा बिखरा हो गया है सो करके। शाम को नहाए उसके बाद में बाल वगैरह कुछ नहीं बनाए थे, ऐसे ही सो गए थे, क्योंकि कल की लिपाई आप लोग देखे थे बिल्कुल शाम कर दिए थे, तो ऐसे में नहीं सकी मैं। तो चलती हूँ, इसका बाल भी अभी बांध देती हूँ मैं अच्छे से, फिर जो है अपना काम करूँगी। तो यहाँ पर हम आ गए थे फ्रेंड्स इसकी बाल बनाने के लिए सुबह सुबह, और हमारी मुर्गियाँ जो है वो निकल चुकी थी इस वक्त। तो देखिए आंगन पे कैसे दौड़ा दौड़ी कर रहे हैं फ्रेंड्स, पूरे आंगन पे पूरा मुर्गियाँ जो है उधर से इधर, और हम बनाने लगे थे इसका बाल। और जो इधर आग जलाए हुए थे फ्रेंड्स उसका धुआं जो है ना बहुत ज़्यादा इधर आ रहे थे, तो हम आंगन पे ही बैठ करके बना रहे थे। और जो पहले दिन बारिश हुई थी थोड़ी थोड़ी, वो अभी भी गिल्ला है। देखिए जहाँ से जहाँ पे ऊपर का पानी गिरता है वहाँ वहाँ पे गिल्ला है, क्योंकि वहाँ पे थोड़ी सी इकट्ठा हो जाती है बारिश, तो उसी की वजह से जो है गिल्ला है फ्रेंड्स। तो बोलती है ना अभी जो है कि गर्मी लगती है मम्मी, ऐसे बोलती है, क्योंकि बाल जो है फ्रेंड्स इसका बड़ा बड़ा हो गया है, तो पूरा जो है क्या बोलते हैं आँख साइड का ढक देता है, तो ऐसे में गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है। तो इसीलिए इसका बाल जो है उसको बांध दे रही हूँ मैं अच्छे से सुबह सुबह। उसके बाद मैं अपना काम करूँगी फ्रेंड्स, नहीं तो दिन भर से मेरे को परेशान करते रहती है कि मम्मी बांध दो ऐसे करके। उसके बाद में फ्रेंड्स ये ब्लॉग ना कल की ही है, लेकिन मैं आप लोगों को नहीं दिखा पाई थी उस ब्लॉग पे, बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो गए थे आंगन लिपाई करते करते। वैसे तो आंगन लिपाई करने से पहले ही हम यहाँ पर गए हुए थे, जो कि आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखिए, तो हम लोग यही चीज़ को तोड़ने के लिए गए हुए थे जंगल में, नर्सरी बारी में फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पर हमारी चाची सास जो है वो तोड़ रही हैं और हम भी इधर तोड़ रहे थे फ्रेंड्स। तो थोड़े से कैमरा पकड़े हुए थे, तो हम मेरे को उतना मतलब दोनों हाथ से नहीं बन रहे थे, तो हम एक हाथ से तोड़ रहे थे। तो हम लोगों को ना यहाँ आए हुए काफ़ी देर हो चुके थे, लेकिन मैं बहुत देर के बाद जो है कैमरा स्टार्ट की और आप लोगों को भी दिखाई। मैं सोची थोड़ा सा यहाँ का व्यू दिखा देती हूँ, अच्छा लग रहा है हरा भरा ऐसे करके। तो हम लोग यहाँ पर आए हुए थे फ्रेंड्स कोयनार सब्जी तोड़ने के लिए, जो कि देख सकते हैं आप लोग तोड़ रहे हैं हम लोग कोयनार सब्जी फ्रेंड्स। तो ये ना फ्रेंड्स नर्सरी है और सरकारी नर्सरी है, तो इसमें ना घुसने से भी मना करते हैं। तो हम लोग ना इसमें चोरी चुपके से चले गए हैं धूप के टाइम पे दोनों सास बहू मिल करके, और इसको ना तोड़ करके ले आएंगे फ्रेंड्स और पका करके खाएंगे, बच्चों को भी खिलाऊंगी फ्रेंड्स। तो अभी ना इसी सीज़न में कोयनार का सब्जी मिलता है और बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स खाने में, तो इसीलिए हम लोग चले आए थे दोनों मिल करके। तो आप लोगों को थोड़ी सी मैं दिखा दूं ऐसे सोच करके जो है दिखाने लगी थी। तो देखिए इसी तरीके से ना छोटा छोटा जो है पौधा लगाए हुए हैं, तो तोड़ने नहीं देते हैं, बोलते हैं कि बड़ा होगा उसके बाद तोड़िएगा, ऐसे बोलते हैं। तो रहते हैं यहाँ पे जैसे देख रेख करने वाले, फिर भी से हम लोग ना धूप टाइम पे आ करके चुपके चुपके तोड़ कर ले जाते हैं सब्जी को। तो गांव वाले मतलब सभी लोग आते हैं, तो इसीलिए उतना ज़्यादा नहीं था, कोई ना कोई आते ही रहता है तोड़ने के लिए, तो हम भी आए हुए थे। तो आप लोगों को इधर का थोड़ा सा नज़ारा मैं दिखाती हूँ फ्रेंड्स। तो ये ना खदान वाला जंगल ही है, जो कि खदान कोड़ करके मिट्टी इकट्ठा करने के बाद जो है नर्सरी बना दिए, पौधे लगा दिए। तो जो खदान चालू है फ्रेंड्स वो देखिए नाला से उस पार है, और इधर हम लोग है ना वो बंद वाला है। तो ये बंद हो चुका है और पौधा भी लग चुका है, और उधर वाला जो था वो मतलब चालू है। और यहाँ पर देखिए एक बड़ा सा तालाब है फ्रेंड्स अंदर पे, और इसमें ना मिट्टी भी नहीं भर दिए, इसको खोदने के बाद ना छोड़ दिए, और बहुत बड़ा है फ्रेंड्स, अगर इसमें कोई गिर जाएगा ना तो सीधे ना वो मर ही जाएगा, बचेगा नहीं, इतना ज़्यादा गड्ढी है फ्रेंड्स, देख करके ही डर लगती है उस गड्ढी को। उसके बाद फ्रेंड्स हम लोग ना तोड़ करके घर आने लगे थे, तो आप लोगों को थोड़ी सी यहाँ का भी व्यू दिखा दी, बहुत प्यारा लग रहे थे फ्रेंड्स हरा भरा। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये ना कल की ब्लॉग थी बस थोड़ी सी, जो कि आप लोगों के लिए मैं बना करके रखी थी, तो मैं सोची थोड़ा सा क्यों ना आप लोगों को दिखा दूँ मैं। उसके बाद हम घर पहुंच गए थे, तो देखिए इतना सारा सब्जी लेकर के आए और मैं सूप पे रखी हुई हूँ अभी। तो देखिए इसको ना बनाएंगे फ्रेंड्स हम लोग खाने पे। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए वो तो कल की ब्लॉग थी, लेकिन ये जो है आज की ब्लॉग है फ्रेंड्स सुबह की। तो यहाँ पर जो है सुबह सुबह मैं बनाने लगी थी कोयनार की सब्जी, और हम लोग किस तरीके से बनाते हैं बिल्कुल उसी को दिखाऊंगी फ्रेंड्स। देसी लाइफ स्टाइल फूड जो कि सब्जी का रेसिपी फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो है ना कोयनार को काटने के बाद धोने के बाद ना मैं कढ़ाई पे रख दी थी। उसके बाद में ऊपर ऊपर पूरा जो है प्याज को काट करके रख दिए थे। प्याज के साथ बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स। और ना लगभग इसको उबालने के बाद जो है बीस पच्चीस मिनट उसका जो है क्या बोलते हैं पानी जब सूख गया था तब इसको मैं जा कर के दिखा रही हूँ आप लोगों को। और यहाँ पर टमाटर डालने वाली हूँ क्योंकि उसमें का पानी जो है वो सूख चुका है बहुत ही अच्छे से। और इसमें जो है थोड़ी थोड़ी टमाटर डाल दूँगी, थोड़ा सा अच्छा लगेगा। और कोइनार का सब्जी खास करके सूखा बहुत अच्छा लगता है। तो इसमें हल्का हल्का मैं नमक पहले भी डाल चुकी थी, एक बार फिर से डाल दी फ्रेंड्स। तो देखिए अभी टमाटर को घुलने के लिए फिर से इसको ढक दूंगी थोड़ा सा, दस दस नहीं पाँच छः मिनट के लिए। उसके बाद में खोलूँगी तो देखिए यहाँ पर हमारा टमाटर जो है अच्छे से घुल चुके थे और पूरी तरह से पानी जितना भी निकला हुआ था सब्जी का वो पूरा सूख चुका था। तो इसको अभी ना मैं फ्राई करूँगी फ्रेंड्स, क्योंकि मेरा सब्जी जो है पूरी तरह से पक चुकी हैं। तो देखिए कढ़ाई जो है मैं चढ़ा दी हूँ इसमें और कढ़ाई हमारा जो है वो गर्म होने ही वाला है। तो इसमें तेल भी डाल दी मैं, देख सकते हैं आप लोग। हम लोग ना फ्रेंड्स इसी तरीके से बना करके खाया करते हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल क्या बोलते हैं देहाती तरीके से, जो कि गांव वाले इसी तरीके से बना करके खाया करते हैं। और कोइनार का सब्जी फ्रेंड्स सीजन सीजन पे ही मिलती है, साल भर में एक ही बार होती है ये भी। तो यहाँ पर जो है मैं तड़का लगाने लगी थी, जो कि प्याज और मिर्चा ले ली थी फ्रेंड्स। तो मिर्चा का ही जो है फ़ौरन करने से ना क्या बोलते तड़का लगाने से सबसे अच्छा लगती है। तो देखिए हमने यहाँ पर इसको फ्राई भी कर लिया है फ्रेंड्स। उसके बाद में इसको घर पे रख दिए थे। और यहाँ पर देखिए हमारी छोटी और उसकी दीदी जो है क्या खाने लगे हैं फ्रेंड्स। तो ये लोग खा रहे हैं जामुन फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं बहुत ही प्यारा लग रहा है और पका हुआ है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और ये भी अभी ही मिलती है फ्रेंड्स। तो कौन कौन इसको क्या क्या नाम से जानते हैं आप लोग बताइएगा ज़रूर। और हम लोग तो इसको जामुन ही बोलते हैं। तो दोनों बच्चे मिल करके यहाँ पर खाने लगे थे सुबह सुबह। तो इन लोग ना गए हुए थे फ्रेंड्स उधर हमारे चाची सास के घर साइड पे, तो वहीं पर तोड़ के लाए हुए थे। तो उनकी दादी जो है दिए हुए थे हमारी चाची सास, तो उसी को खाने लगे थे दोनों बहन बैठ करके। और हमारा इस टाइम पे दतवन भी नहीं हुए थे, बस हमने खाना सब्जी ही बना करके रखे हुए थे। उसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर जो है हम बर्तन साफ करने लगे हैं खाना सब्जी खाने के बाद। तो बच्चे लोग खाए हुए थे फ्रेंड्स पहले ही, तो उनका मैं धो चुकी थी फ्रेंड्स। और यहाँ पर सिर्फ मेरा खाया हुआ है और बच्चे लोग पानी पिए थे तो वही वाला है फ्रेंड्स, तो उसी को मैं धोने लगी थी यहाँ पर। तो पहले मैं बर्तन को धो लेती हूँ फ्रेंड्स, उसके बाद दिखाऊंगी कि मैं अगला और क्या काम करती हूँ फ्रेंड्स उसको। तो आप सभी बने रहिएगा वीडियोस के एंड तक। और आप सभी जो भी भाई बहन माता पिता हमारे चैनल पे पहली बार आए हुए हैं तो उन सभी से रिक्वेस्ट करती हूँ प्लीज़ बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स।
तो हम लोग ना फ्रेंड्स हमेशा तो क्या बोलते हैं, राख और निरमे से ही मांजा करते हैं। हम लोग साबुन का यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि लकड़ी आग से भी पकाते हैं कभी कभी तो जो है साबुन से नहीं छूटते हैं, इसीलिए साबुन का यूज़ नहीं करते। हमेशा राख और निरमे से, निरमा का ही यूज़ करते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरीके से जो है मैं मांज ले रही हूँ अपना बर्तन को। तो उतने ज़्यादा नहीं गंदे थे, फिर भी से बच्चे लोग कर ही देते हैं क्योंकि गर्मी है फ्रेंड्स तो प्यास तो लगता ही है और हमारे गांव साइड पे पानी उतना ज़्यादा नहीं गिरे हैं जो कि हमें थोड़ा सा अच्छा भी लगे। गर्मी अभी भी है फ्रेंड्स, पता नहीं कब आएगी बारिश हमारे साइड में भी। कहीं कहीं पे बहुत ज़्यादा गिर रहे हैं हमारे गांव से थोड़ी सी दूर, जैसे कि बारह किलोमीटर, तेईस किलोमीटर, ऐसे दूरी दूरी पर बहुत ज़्यादा बारिश गिर चुके हैं, लेकिन हमारे गांव पे ज़्यादा बारिश नहीं आया है, बिल्कुल कम ही आए हैं। तो बहुत ज़्यादा जो है गर्मी लगती है और थोड़ी थोड़ी पानी आ जाते तो और भी ज़्यादा गर्मी लगती है, क्योंकि ज़मीन जो है ना वो गर्म हो, पानी पाता है थोड़ा थोड़ा तो और ज़्यादा भापने लगता है, बहुत अधिक सेकने लगता है। तो फ्रेंड्स आज की ब्लॉग आप सभी को कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। ये छोटा सा हमारा ब्लॉग। रोज़ फ्रेंड्स लिपाई पुताई भी नहीं ले आप नहीं ले आ पाती हूँ क्योंकि मैं भी थक जाती हूँ फ्रेंड्स करते करते। और मिट्टी का काम ऐसा होता है कि थका ही देता है इंसान को, चाहे जैसे भी करें। और आज का ब्लॉग फ्रेंड्स इसी ब्लॉग के साथ मैं एंड करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय फ्रेंड्स। और आप सभी से इजाज़त लेना चाहती हूँ, बहुत जल्द आप लोगों के लिए एक प्यारा सा ब्लॉग लेकर के आऊँगी फ्रेंड्स, जो कि।